अभी तक आपने देखा Pervert Doctor में लिन चिल्लाकर बोलते तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है, मैं टेंशन में हूँ। सो बोलती तुम इतने गुस्से में क्यों हो, तुम मुझे क्यों नहीं बताते, मैं तुम्हारी मदद कर दूंगी। लिन बोलता है ठीक है ठीक है, सोचो बोतल के अंदर एक पत्थर है, लेकिन तुम उस बोतल को खोज नहीं सकती, तब तुम उस बोतल से वो पत्थर को कैसे निकालोगी? सो ये है ना मुश्किल। सो बोलती है ये इतना भी मुश्किल नहीं है, कैसा रहेगा कि हम लोग बोतल में एक होल करें, हम लोग पत्थर को बाहर निकाल कर उसे ठीक कर देंगे, क्या ये सही रहेगा? अगर नहीं तो इसे रहने देना। लिन बोलता है सो तुम जीनियस हो। फिर उसे किस कर लेता और बोलता है I love you. तो शर्माते हुए अपने मन में बोलती है ये अभी मुझे बोला कि ये मुझसे प्यार करता है। लिन खुश होकर बोलता है वाह, अब मुझे चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है तुम जाकर खेलो, मैं अपना काम करने जा रहा हूँ। फिर लिन फोन करके डू को बोलता है जल्दी से यहाँ पर आओ। डू घबराते हुए बोलता है बॉस आपको मेरे साथ क्या करना है? लिन बोलता है बकवास बंद करो, मैं बोला था ना कि तुम मुझसे सवाल नहीं पूछ सकते। डू बोलता है ठीक है ठीक है। लिन बोलता है अगर तुम यहाँ पर दस मिनट में नहीं आए तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। डू बोलता है मैं आ रहा हूँ। फिर लिन फोन रख देता है और बोलता है सही में मेरा नौकर बहुत ही ज्यादा परेशान करता है। तभी सर्जरी रूम से चिल्लाने की आवाज आती है। जिंग बोलती है डॉक्टर लू आराम से कीजिए, बहुत ही ज्यादा दर्द हो रहा है। लू बोलती है ये नॉर्मल बात है, पहले दर्द होता है फिर बाद में तुम्हें आराम मिलेगा। लिन ये बातें सुन लेता है और अपने मन में बोलता है क्या ये तो लेस्बियन का मूवी सीन लग रहा है, मैं इसे मिस नहीं कर सकता हूँ। फिर वो दरवाजे में कान लगाकर उनकी बातें सुनने लगता है। तभी वहाँ पर डू आ जाता है और बोलता है बॉस मैं आ गया। लिन बोलता है जाओ यहाँ से। डू बोलता है तुमने ही ना बुलाया था मुझे। फिर लिन उसे थप्पड़ मारते हुए बोलता है तुम्हारी इतनी हिम्मत, मुझसे बहस कर रहे हो, तुम्हें मरना है क्या? डू रोते हुए बोलता है मुझे माफ करिएगा। तभी लू बाहर आ जाते हुए बोलती है डॉक्टर लिन, मास्टर डू, आप लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो? लिन बोलता है तुम दोनों बिजी थे इसलिए हम लोग बाहर में इंतजार कर रहे थे। लू बोलती है डॉक्टर लिन क्या मैं तुमसे एक्यूपंक्चर के बारे में पूछ सकती हूँ? लिन बोलता है जबकि हम लोग कॉम्पिटिटर है, मैं तुम्हारी क्यों मदद करूँ? लू बोलती है लेकिन मैं एक डॉक्टर हूँ वेस्टर्न मेडिसिन से, मैं सिर्फ आपसे सीखना चाहती हूँ, एक हैंडसम डॉक्टर से। लिन बोलता है तुम्हारा एटीट्यूड बहुत ही बढ़िया मेरे लिए, सर्जरी के बाद मैं तुम्हें कुछ बेसिक सिखाऊंगा। लू बोलती है अगर ये सर्जरी फेल हो गया तो तुम्हें मुझसे शादी करना होगा। लिन ये सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और बोलता है ठीक है ठीक है, लेकिन तुम्हें पता होना चाहिए मैं हारता नहीं हूँ। लू बोलती है मैं जिंग को लेकर बाहर में जाती हूँ, डॉक्टर लिन तुम अपना सर्जरी आराम से करो। फिर वो अंदर चली जाती है। डू लिन को बोलता है क्या मेरी जिंदगी एक गेम है क्या? लिन बोलता है तुम्हारी जिंदगी तो गेम से भी बर्बाद है। तभी वहाँ पर लुआन आ जाती है और बोलती है लिन मैं कुछ फल लाई हूँ, क्या तुम्हें खाना है? लिन बोलता है लुआन तुम एकदम सही समय में आई हो। लुआन बोलती है हाँ सही समय। और यहाँ पर डू क्या कर रहा है? तभी लू जिंग को लेकर बाहर आ जाती है और बोलती है good luck doctor Lin. Jing बोलती है मुझे विश्वास है डॉक्टर लिन तुम पर। लिन बोलते है तुम लोग आराम करो बाहर में, जब मेरा हो जाएगा मैं तुम्हें बुला दूंगा। लुआन बोलती है लिन यहाँ पर चल क्या रहा है? लिन बोलती है लुआन ऑपरेशन रूम को तैयार करो डू के लिए। फिर वो डू को बोलता है सो जाओ यहाँ पर। डू बोलते है ठीक है। दूसरी तरफ हमें सू को दिखाया जाता है। जिंग बोलती है सू तुम्हें मैं याद हूँ तो मुझे गोली लगा था, मेरा नाम जिन है। सू अपने मन में बोलती है ये तो वही लड़की है ना रात वाली। फिर वो जिन को बोलती है जिन तुम कैसी हो? लू बोलती है डॉक्टर लिन सही में बहुत ही मस्त है, जिन कुछ ही दिन में ठीक हो जाएगी। लू बोलती है मुझे पता है।
और तुम कौन हो? लू बोलती है, मैं मैं पर्सनल डॉक्टर हूँ मास्टर डू की। मेरा नाम लू बिंग है। वो मुझे यहाँ पर बुलाया था जिंग का देखभाल करने। उसके अलावा डॉक्टर लिन मास्टर डू का इलाज कर रहा है। वो अपने मन में बोलती है हाँ ब्लैक फेस गॉड डू का ऑपरेशन कर रहा है। सवाल ये है कि सर्जरी करके ब्लैक फेस गॉड इसका मदद कर रहा है क्या? नहीं नहीं, ये तो नामुमकिन है। ये कैसा हो सकता है कि ब्लैक फेस गॉड इसके प्यार में पड़ जाए? मैं इससे ज़्यादा सुंदर हूँ। लू बोलती है मिसेस सू, क्या हो गया तुम्हें? सू बोलती है, नहीं कुछ नहीं। तभी लिन चिल्लाकर बोलता है, हो गया। लू बोलती है, सर्जरी खत्म हो गया। दूसरी तरफ़ लिन डू को बोलता है, खड़े हो जाओ। डू बोलते हैं, सर्जरी खत्म हो गया। लियोन बोलती है, लिन, ये इतनी जल्दी ऑपरेशन कैसे हो गया? लिन बोलते है, ये बहुत ही ज़्यादा आसान था। लुआन बोलती है, बहुत बढ़िया, मैं पहली बार इतनी जल्दी ब्रेन सर्जरी को होते हुए देखी हूँ। डू लिन को बोलता है, बॉस, मुझे क्यों लग रहा है मेरा शरीर हिल रहा है और मैं इसे नहीं रोक पा रहा हूँ? क्या मैं पूरी तरह ठीक नहीं हुआ हूँ क्या? लिन बोलता है, ये साइड इफ़ेक्ट है, जल्दी से ठीक हो जाएगा। डू बोलते है, ठीक है, मैं जा रहा हूँ हॉस्पिटल बॉडी चेकअप करवाने। तभी वहाँ पर लू आ जाती है और लिन को बोलती है, डॉक्टर लिन, कॉन्ग्रेचुलेशन, आपका सर्जरी खत्म हो गया। फिर समय आ गया, हमें बात करना चाहिए अपना रिश्ते के बारे में। लुआन चिल्लाकर बोलती है, लिन ये है कौन और इसका क्या मतलब रिलेशन के बारे में? लिन बोलते है, लुआन मैं बताता हूँ। तभी सु आ जाती है और बोलती है, लिन सही बोल रही है, मुझे भी जानना है, क्या तुम हमारे से कुछ छुपा रहे हो? वो दोनों बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाती है लिन के ऊपर। लू बोलती है, डॉक्टर लिन लगता है कि यहाँ पर तुम्हें बहुत ही ज्यादा प्यार करता है लोग। लिन बोलते हैं, हंसना बंद करो मुझ पर और इन्हें सही से बताओ क्या हुआ था। लू उन दोनों को बोलती है, लगता है कि तुम दोनों डॉक्टर लिन को पसंद करती हो। वो दोनों एक साथ बोलती है, ये गधे को कौन पसंद करने वाला है? लू बोलती है, ठीक है ठीक है, मैं बताती हूँ तुम्हें। फिर वो सारा कहानी उन दोनों को बता देती है। सो बोलती है, लिन तो तुम डॉक्टर लू को एक्यूपंक्चर सिखा रहे हो, मुझे पता था तुम अच्छे इंसान हो। लिन बोलते तुम तो अभी शक कर रही थी ना मुझ पर। लुआन बोलती है, डॉक्टर लिन मुझे माफ करिएगा, मैं तुम्हें गलत समझी, मैं भावनाओं में ज्यादा बह गई थी। लिन बोलता है, कोई बात नहीं। फिर वो अपने मन में बोलता है, लुआन सही में बहुत ही ज्यादा डरावनी है, मुझे आगे चलकर बहुत ही ज्यादा सावधान रहना होगा इससे। तभी वहाँ पर डू चिल्लाते हुए बोलता है, बॉस मैं हॉस्पिटल में जाकर अपना बॉडी चेकअप करवा लिया। लिन बोलता है, कोई दिक्कत तो निकला नहीं होगा। डू रोते हुए बोलता है, हाँ सही बोल रहे हैं आप, ये मिरेकल है, मेरे सर का सारा खून निकल गया, आपका शुक्रिया बॉस। लिन बोलते है, इसकी कोई जरूरत नहीं है, ये लो। बॉस बोलता है, ये क्या गिफ्ट है मेरे लिए? लिन उसे थप्पड़ मारते हुए बोलता है, तुम क्या सोच रहे हो, ये बॉक्स में मेरा एक्यूपंचर का नीडल्स है, मैं इनका इस्तेमाल एक बार किया था, जाओ सोनार के पास जाना और इसका दस सेट बनाना सिल्वर का और बीस सेट गोल्ड का। अभी मेरे पास कोई भी स्टॉक नहीं है, तो मैं चाहता हूँ कि एक महीने में तुम इसे खत्म कर लेना, तुम्हें सर्जरी का पैसा देना नहीं होगा, ये बना दो मेरा। डू बोलता है, समझ गया। फिर वो वहाँ से जाने लगता है। लिन बोलता है, अगर ये आधा महीने में खत्म नहीं हुआ फिर यहाँ पर आना मत। तभी हमें बाहर में दिखाया जाता है, एक आदमी फोन करके बोलता है, तुम्हें अपना वेकेशन कैंसिल करना होगा। वो लड़की बोलती है, क्या जिन मिल गई, वो अभी कहाँ पर है? वो लड़का बोलता है, जिन अभी तक मरी नहीं है, कोई उसे बचा लिया है, उसका इलाज स्टोन विलेज के वो क्लिनिक में हो रहा है, लगता है कि तुम्हें यहाँ पर आना ही होगा। वो लड़की बोलती है, ठीक है।
मेरे लिए अरेंज करो फ्लाइट और मुझे डियर बुलाना बंद करो, हम लोग इतने भी करीब नहीं है। फिर वो फ़ोन रख देती है और वो अपने मन में बोलती है मुझे उससे मिलना है जो इसकी जान बचाई है। फिर हमें तीन दिन के बाद दिखाया जाता है वो क्लिनिक में। लिंग जिंग को बोलता है मिस ही मुझे लगता है कि तुम्हें एक बॉयफ्रेंड की जरूरत है। जिंग बोलती है तुम क्या बोल रहे हो डॉक्टर लिन। लिन बोलते है तुम्हारा संतरा झूल रहा है, इसे इस तरह से रखना सही नहीं रहेगा। जिंग बोलती है क्योंकि मैं अब ब्रा नहीं पहनी हूँ, मेरा घाव अभी तक भरा नहीं है, उसके अलावा मैं पूरी तरह ठीक ही हो गई हूँ। डॉक्टर लिन क्या मैं यहाँ से जा सकती हूँ, मुझे बहुत सारे काम करने हैं। लिन बोलता है ओ मैं भूल ही गया था। फिर वो फोन लगाकर बोलता है यूनिर अभी तक मुझे फिफ्टी परसेंट नहीं मिला है। यूनिर बोलती है लिन मुझे बार बार मत बताओ इस बारे में, मैं कुछ दिनों से बिजी थी इसलिए भूल गई इस बारे में, मैं तुम्हें बाद में भेज दूंगी। लिन बोलते ठीक है। फिर जिन यहाँ से जाना चाहती है। यूनिर बोलती है नहीं अभी नहीं, मुझे कुछ क्लू मिला हिटमैन के बारे में, इन्वेस्टिगेशन के बाद मुझे पता चला है वो हिटमैन एक लड़की है, वो पचास मीटर की दूरी से उस पर निशाना लगाई थी और वो भी एक ही गोली, तो मुझे लगता है कि वो प्रोफेशनल होगी। लिन बोलता है अगर उन लोगों को पता चल गया कि वो जिंदा है। यूनिर बोलती है तो यहाँ पर बहुत सारे किलर आ जाएंगे उसे मारने के लिए। लिन बोलते है ठीक है मैं इसे क्लिनिक में ही रखूंगा, मैं इसे बचा के रखूंगा। फिर वो जिन को बोलती है यूनिर बोली है तुम कुछ दिनों के लिए यहीं पर रहो, बाहर में सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। जिंग बोलती है ठीक है मैं अब क्या बोलूं। लू बोलती है मिस जिंग उदास मत होइए, मैं भी आपके साथ रहूंगी, चिंता मत करो। फिर हमें दिखाया जाता है लुआन और वो वहाँ पर आ जाते हैं। लुआन लिन को बोलती है लिन तुम यहाँ पर हो। लिन बोलता है लुआन अंकल बाहर में इतना गर्मी है, तुम्हें तो घर में होना चाहिए था ना, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। लुआन बोलती है मेरे पापा तुमसे बातें करना चाहते हैं। वो बोलता है बात यह है लिन, हमें एक मिलियन पैसा मिला है, मुझे लगता है कि हमें एक घर खरीदना चाहिए, ये क्लिनिक बहुत ही ज्यादा छोटा है, कैसा रहेगा कि हम लोग कोई बड़ा जगह खोजें। फिर वो लोग बाहर आ जाते हैं। वो बोलता है ये घर देखो, मैं सोच रहा हूँ कि मैं इसे खरीदूं। लियोन बोलती है पापा ये तो लियांग का घर है ना। वो बोलता है वो बहुत सारा पैसा हार गया था लॉटरी में, तो वो अपने घर को बेचना चाहता है अपना कर्जा को चुकाने के लिए। जब हम लोग इसे खरीद लेंगे तब तुम इंचार्ज होगे नए क्लिनिक के। लिन बोलते तुमने पहले इस बारे में सोच लिया है ना। वो बोलता है बेशक ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, हमें ये थोड़ी ना मिलेगा ऐसा। लिन बोलता है फिर मुझसे क्यों पूछ रहे हो। वो बोलता है क्योंकि तुम हमारे क्लिनिक के इंचार्ज हो, तुम्हें तो इसके बारे में जानना ही चाहिए ना। लोहान बोलती है पापा आप कैसे अपने से सोच सकते हो इस बारे में, आपको इस बारे में लिन को बोलना चाहिए था ना। लिन लोहान का हाथ पकड़ लेता है और बोलता है मुझे पता था इस बारे में तुम मेरा देखभाल करोगी, ठीक है इसे डिसीजन लेने दो, ये तो हमारे क्लिनिक के बारे में ही है। लोहान बोलती है तुम ये पैसे को कमाए हो। वो ये देखकर अपने मन में बोलता है लगता है कि इन दोनों का रिलेशनशिप अच्छा चल रहा है, जब हमारा घर हो जाएगा ये नॉर्मल बात हो जाएगा साथ में रहने का। फिर वो उन दोनों को बोलता है मैं जा रहा हूँ मिस्टर लियांग से दाम कम करवाने, तो मेरा इंतजार मत करना डिनर के लिए। लोहान बोलती है पापा अगले बार से कुछ से डिसाइड मत करना। वो बोलता है ठीक है मैं समझ गया। फिर वो वहाँ से चला जाता है। लिन बोलता है लुआन तुम रो क्यों रही हो। लुआन बोलती है क्या मैं रो रही हूँ, मेरा मतलब लिन अगर हम लोग नहीं मिलते तो हमारा जिंदगी बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता, तुम्हारा शुक्रिया। लिन बोलता है ये सब रहने दो, तुम्हें याद है ना तुम मुझे किस देने वाली थी।
जब मैं अंकल यन को ठीक किया था, तभी लुआन उसके गाल में किस कर देती है। लिन चिल्लाकर बोलता है, नहीं, यहाँ पर नहीं, लिफ्ट में देने का बात था। लुआन बोलती है, ज़्यादा भाव मत खाओ, तुम्हें इतना मिल गया, वही बड़ा बात है। मैं जा रही हूँ तुम्हारे लिए खाना बनाने। लिन बोलता है, ठीक है। फिर वो अपने मन में बोलता है, जब ये मुझ पर गुस्सा करती है, ये बहुत ही ज़्यादा क्यूट लगती है। तभी सू बोलती है, लुआन, मुझे भी मदद करनी है तुम्हारी। लू बोलती है, मैं भी यहाँ पर हूँ, मेरे पास वैसे भी कोई काम नहीं करने के लिए। लुआन बोलती है, ये बहुत ही बढ़िया है कि तुम लोग मेरी मदद करोगी। लिन बोलता है, वाह, सभी लोग मेरे लिए खाना बनाने के लिए कितना खुश है, मुझे सही में बहुत ही रोना आ रहा है। वो तीनों बोलती है, ज्यादा भाव मत खाओ। जिंग हंसते हुए बोलती है, डॉक्टर लिन आप पूरे दिन बिजी थे, इन्हें काम करने दीजिए। और वो लोग वहाँ से चली जाती है। तभी कुछ देर के बाद सो आ जाती है और बोलती है, क्या तुम्हें भूख लगा है? मुझे माफ करना, मैं तुम्हें बहुत ही ज्यादा इंतजार करवाई। वो तीनों बोलती है, खाना तैयार हो गया है। लिन खाते हुए बोलता है, यमी, ये तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी है। लू बोलती है, इतना जल्दी मत खाओ, यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खाना है। इसके अलावा तुम्हारा फेवरेट डिश कौन सा है? लिन बोलता है, कौन सा? लू बोलती है, हाँ, हम लोग एक एक करके डिश बनाए हैं। लिन घबराते हुए अपने मन में बोलता है, मैं इसका जवाब नहीं दूंगा तो ये बात सही रहेगा। लिन हंसते हुए बोलता है, ये सारे खाने बहुत ही अच्छा है, जल्दी से इन्हें खा लो। लू अपने मन में बोलती है, ये लड़का बहुत ही ज़्यादा ही स्मार्ट है। फिर उन लोगों का खाना खत्म हो जाता है। लुआन लिन को बोलती है, सब लोग खाने खाने के बाद सोने चले गए हैं, अभी तक मेरा पापा क्यों नहीं आया है? लिन बोलता है, लुआन कैसा रहेगा कि हम लोग लुआन के घर में जाके देखें। लुआन बोलती है, ठीक है चलो चलते हैं। फिर वो दोनों लियांग के घर में चले जाते हैं। लिन लुआन को बोलती है, देखो वहाँ पर घर के दरवाजे में क्या ड्राइंग बनाया है। सही में अंकल लियांग के पास ज्यादा पैसे नहीं है, हम लोग ये घर खरीद के उन पर एहसान कर रहे हैं। फिर वो नॉक करके बोलती है, यनन क्या तुम वहाँ पर हो? मैं लुआन हूँ। यनन बोलती है, लुआन क्या तुम अंकल वो को खोज रही हो? वो मेरे पापा से बात कर रहे हैं। लिन उसे देखकर बोलता है, हेलो सुंदर लड़की। लुआन ये देखकर अपने मन में बोलती होगी, ये हर लड़की से प्यार करने लगता है। तभी लुआन वो के पास चली जाती है और बोलती है, पापा। वो बोलता है, लुआन लिन तुम दोनों यहाँ पर क्या कर रहे हो? लुआन बोलती है, हमें चिंता हो रही थी आपके लिए, इतना देर हो गया और आप घर वापस नहीं आए हो। फिर वो उसके पास जाकर बोलती है, पापा हमारे पास एक और मिलियन है, लिन ने बैंक से इलाज करके लिया था। वो बोलते हैं, सही में तुमने इस बारे में मुझे क्यों नहीं बताया पहले? लुआन बोलती है, अगर मैं आपको बता देती इस बारे में तो शायद ये पैसे को आप उड़ा देते हैं, ये लिन का हमारी क्लिनिक का नहीं है। वो बोलते हैं, लियांग दो मिलियन तुम्हारे घर और जमीन का, अगर तुम हाँ बोलते हो मैं तुम्हें अभी पैसा दूंगा। लियांग बोलते हैं, अभी भी टू हंड्रेड थाउजेंड बाकी है, अगर मैं पेमेंट नहीं किया तो मैं मुसीबत में पड़ जाऊंगा। वो बोलते हैं, ठीक है मैं तुम्हें टू हंड्रेड थाउजेंड सुबह को दे दूंगा। लियांग बोलते हैं, सही में? वो बोलते हैं, लेकिन तुम्हें बाद में पैसे देने होंगे। लियांग बोलते हैं, ठीक है। तभी एक आदमी दरवाजा तोड़ते हुए आ जाता है अंदर और बोलता है, धत तेरे की, ये दरवाजा बहुत ही ज्यादा सख्त है। फिर वो चिल्लाकर बोलता है, लियांग मेरा नाम ब्लैक हैंड है, मैं यहाँ पर तुमसे पैसा लेने के लिए आया हूँ। लियांग बोलता है, क्या तुम मुझे एक और दिन दे सकते हो? ब्लैक हैंड यनन को पकड़ लेता है और बोलता है, ठीक है मैं तुम्हारी बेटी को ले जाता हूँ, तुम आराम से दस दिनों के बाद पेमेंट कर सकते हो, तब तक मैं तुम्हारी बेटी के साथ मजे कर लूंगा। हे मेरे बेटी को जाने दो, इसका इसमें कोई लेना देना नहीं है। ब्लैक हैंड बोलता है, सही में तुम्हें बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है, मैं पहले तुम्हारा मुंह बंद करता हूँ। तभी लिन उसे एक जोर से मुक्का मारता है और बोलता है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है तुम कौन हो, मेरे सामने तुम किसी और को परेशान नहीं कर सकते हो। ब्लैक हैंड बोलता है, तुम हो कौन? लिन बोलता है, मेरा नाम लिन आओ है, मैं डॉक्टर हूँ, मेरे साथ पंगा मत लो। ब्लैक हैंड बोलता है, एक डॉक्टर, मुझे लगा कि तुम हाई स्कूल में पढ़ते होगे। लिन बोलता है, विश्वास करो या ना करो, लेकिन पिछले रात तुम्हें बहुत ही दर्द हो रहा था ना। तभी एक लड़का बाहर आ जाता है और बोलता है, भाई इसकी बातें मत सुनो, इस लड़की को चलो लेकर। ब्लैक हैंड बोलता है, चुप हो जाओ, तुम बॉस नहीं हो। फिर वो लिन को बोलते हैं, तुम सही बोल रहे हो, पिछली रात मुझे बहुत ही ज्यादा दर्द हुआ था, क्या तुम इसका इलाज कर सकते हो? लिन बोलता है, बेशक, लेकिन मैं तुम्हें क्यों बताऊं। ब्लैक हैंड गुस्से में आ जाता है और बोलता है, भाव मत खाओ इतना। फिर वो उस पर हमला करने वाला होता है। लिन बोलता है, किडनी स्टोन है तुम्हें। ये सुनकर ब्लैक हैंड शॉक्ड में आ जाता है और अपने मन में बोलता है, क्या ये तो जानता है। लिन बोलता है, मुझे लगता है कि तुम्हारे डॉक्टर ने बताया होगा तुम्हें ऑपरेशन करने के बारे में ना, लेकिन मैं बिना ऑपरेशन के जल्दी से ठीक कर दूंगा इसे। ब्लैक हैंड बोलता है, प्लीज मुझे बताइए इस बारे में डॉक्टर लिन। लिन बोलता है, अगर मैं तुम्हारा इलाज कर दूं क्या अंकल लियांग का कर्जा पूरी तरह माफ हो जाएगा तो? ब्लैक हैंड बोलता है, मिस्टर लिन, मैं सिर्फ यहाँ पर पैसा लेने आया हूँ, ये मेरा पैसा नहीं है। लिन बोलता है, फिर बताओ मुझे कि पूरा कर्जा कितना है। ब्लैक हैंड बोलता है, कर्जा है इसका दो मिलियन का और हमारा इनाम टू हंड्रेड थाउजेंड है। लिन बोलता है, हम लोग दो मिलियन दे देंगे तुम्हें, लेकिन तुम्हें टू हंड्रेड थाउजेंड माफ करना होगा। ब्लैक हैंड अपने मन में बोलता है, मेरे फादर ऑपरेशन के दौरान मारे गए थे, मेरे पास हिम्मत नहीं ऑपरेशन करवाने का। फिर वो लिन को बोलता है, ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन उसको जल्दी पैसा चाहिए। लिन बोलता है, अंकल लियांग आप सुने तो आपको सिर्फ दो मिलियन ही देना होगा। लियांग बोलता है, हाँ बिल्कुल। लिन बोलता है, आपको पैसा देने के बाद ये घर और जमीन हमारा हो जाएगा। वो बोलता है, लियांग ये बहुत ही बढ़िया डील है, तुम इस बारे में क्या सोचते हो, हम लोग आज ही रात को ये सेटल कर देते हैं। लियांग बोलता है, ये एकदम सही है, मैं सोच ही रहा था कि इसे बेचकर मैं अपना पूरा कर्जा दे दूं, सारा फॉर्मेलिटी हम लोग सुबह को कर लेंगे। दूसरी तरफ लिन ब्लैक हैंड को बोलता है, ब्लैक हेड मेरे साथ क्लिनिक चलो। ब्लैक हैंड बोलता है, डॉक्टर लिन मेरा नाम ब्लैक हेड है। फिर वो दोनों क्लिनिक में चले जाते हैं। लिन गिलास में एक दवाई मिलाकर देता है और बोलता है, ये लो पी लो।